नमस्कार एमवी health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसी टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक साबित होती है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे उपाय के बारे में बता रहे हैं जो आपने कभी सुना भी नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, प्रकृति के पिटारे में इतनी औषधियाँ हैं जो इंसान प्रयोग करना बिल्कुल भी नहीं जानता। सामान्य से दिखने वाली और हर जगह मिलने वाली औषधि आपकी पुरानी से पुरानी बीमारियों को चुटकियों में खत्म कर देती है। आज हम ऐसी ही एक औषधि के बारे में स्टडी कर रहे हैं, आपको बताने जा रहे हैं जो बवासीर, भगंदर, मलद्वार बाहर निकलना, अंडकोश में बीमारियों और पानी भर जाना, ऐसी कई बीमारियां हैं जिनसे हम आपको निजात दिलाना चाहते हैं और यह बीमारी आपके सात दिन में ठीक कर देगा। चलिए दोस्तों, बिना पहेली बुझाए, बिना आपका वक्त जाया करे इस वीडियो को देख लेते हैं कि कैसे आपने इसका प्रयोग करना है और कैसे आपको इसका इलाज करना है। जी हाँ दोस्तों, एक अजीब सी बीमारी है मल द्वार का बाहर निकलना। यह कई कारणों से हो सकता है। कब्ज हो तो मल त्यागते समय व्यक्ति जोर लगाता है। लगातार पेट साफ करने वाली दवाइयाँ खाने से मल द्वार बाहर निकल जाता है। बवासीर और भगंदर हो तो यह एक ऐसा हो जाता है। खैर, किसी भी कारण से मल बाहर निकलता हो तो माजूफल शरण में जाइए। एक गिलास पानी के साथ माजूफल पीस कर डालिए, फिर इसे पकाइए 10 मिनट तक उबाल ले और इसके बाद आपको ठंडा कर लीजिए और इसे पानी के साथ आप इसका सेवन करें। इसी पानी से मल द्वार की धुलाई हो जाती है। बवासीर के मस्सों का दर्द, भगंदर का दर्द और मल का बाहर निकलना तीनों को आराम मिलेगा। यह प्रक्रिया पाँच से छह दिन आप लगातार कीजिए तो आपको बहुत आराम मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, मल द्वार से संबंधी ही एक बीमारी है गुदा भ्रंश। यह बच्चे ज्यादा होती है। इसके लिए आधा चम्मच फिटकरी लीजिए, उसको भून कर चूर्ण बना लीजिए। फिर दो माजूफल को पीसकर इसका चूर्ण बना लीजिए। अब दोनों को चूर्ण को 100 ग्राम पानी के साथ मिलाकर पीजिए, आपकी दवा तैयार है। अब इस दवा में रुई का छोटा टुकड़ा भिगोकर इसे गूदे पर बांध लीजिए। इस क्रिया आपको 10 से 15 दिन करनी पड़ेगी। जितना पुराना रोग होगा उतना अधिक समय ठीक होने में लगेगा, किंतु अवश्य ठीक हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, यदि किसी के अंडकोश में पानी भर जाता है तो उसके लिए भी यह बहुत रामबाण माना गया है। यदि किसी के अंडकोश में पानी भर गया है या चोट लगने आदि से सूजन हो गई है तो माजूफल आपका कच्चा सादी साबुत होगा। पानी भरने की दशा में 10 ग्राम माजूफल और 8 ग्राम फिटकरी पानी में महीन पीसकर इसका पेस्ट बना लीजिए। फिर अंडकोश पर लीप कर कर इसे एक घंटे तक ऐसे ही छोड़ दीजिए। तत्पश्चात सादे पानी से धो लीजिए। कम से कम 21 दिन यह काम करने से आपका पानी सूख जाएगा। अगर सूजन हो तो 10 से 15 ग्राम माजूफल अश्वगंधा लीजिए, पानी के साथ पीसकर इसका पेस्ट बना दीजिए, फिर इसे थोड़ा गर्म कीजिए और सुझाता सुझाता लेप करें। कोई कपड़ा बांध लीजिए, तीन से चार दिन में सूजन आपकी अवश्य उतर जाएगी। जी हाँ दोस्तों, लुक्यूरिया में भी माजूफल बहुत अच्छा पाया जाता है। माजूफल लुक्यूरिया की भी दवा है। एक एक ग्राम चूर्ण सुबह शाम पानी के साथ खाया जाता है। 21 दिन तक आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, आयुर्वेदिक समाधान में हम आपको जो बताते हैं उपाय, वह वैद्यों की राय के मुताबिक होते हैं और फिर आप यह बार अपने आप आयुर्वेदिक आचार्य से भी संपर्क कर लें और उसके बाद ही इन सब चीजों का प्रयोग करें। जी हाँ दोस्तों, अब आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें, क्योंकि हम आपको ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स बताते रहते हैं हेल्थ की, और आपका ज्यादा खर्चा भी नहीं होता और आपकी बीमारी से निजात भी मिल जाता है और आपको कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता। तो दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।